ओके, सो जैसे कि आपको पता है कि pro kabaddi पहुंच चुका है जयपुर के शहर में एंड आज के दिन दो धमाकेदार मैचेस हो गए। आज का दूसरा मुकाबला पुनेरी पलटन बनाम गुजरात जायंट्स के बीच में होने वाला है। ये मुकाबला स्पेशल भी इसलिए होने वाला है कि फजल अत्राचली अपनी फॉर्मर टीम पुनेरी पलटन के अगेंस्ट भिड़ेगी। वो पुनेरी पलटन जिन्हें फजल की टीम ने लास्ट मुकाबले में फाइनल तक ले गए थे, उस टीम के साथ काफी ज्यादा इनका इमोशन है एंड वो सेम टीम फजल के अगेंस्ट आज के दिन भिड़ने वाली है। तो आइए इस मैच का प्रीव्यू इस वीडियो में कर लेते हैं। मैच की इन्फो की बात की जाए तो मैच नंबर 68 है जो यहाँ पे पुनेरी पलटन वर्सेस गुजरात जायंट्स के बीच में खेला जाएगा आज रात के 9 बजे SMS indoor stadium Jaipur में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों टीम्स अब तक 12 बार भिड़ चुकी है, जहां पे पुनेरी पलटन की टीम 3 बार जीती है, गुजरात जायंट्स की टीम 8 बार जीती है एंड एक बार जो मुकाबला है वो यहाँ पे टाई हुआ है। लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स भिड़ी थी तो गुजरात जायंट्स की टीम ने पुनेरी पलटन को 51-39 के स्कोर से हराया था पीकेएल सीजन 9 में। दोनों टीम्स के Starting 7 पे नजर डाल लेते हैं। पुनेरी पलटन से शुरुआत किया जाए तो ये यहाँ पे पुनेरी पलटन की Starting 7 रहेगी, जहां पे हमें असलम इनामदार, पंकज मोहिते, मोहित गोयत, अभिनेश नटराजन, संकेत सावंत, गौरव खत्री एंड मोहम्मद रेजा सातलू देखने को मिल जाएंगे। रेडिंग की बात की जाए तो रेडिंग में तीनों ही रेडर्स ने पिछले मुकाबले में डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाया था। डिफेंस भी काफी डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाए थे, जहां पे कॉर्नर के डिफेंडर्स ने ही काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, जहां पे गौरव खत्री ने पिछले मुकाबले में 6 टैकल पॉइंट स्कोर किए एंड सातलू ने भी पिछले मुकाबले में 5 टैकल पॉइंट्स एंड साथ ही साथ 3 रेड पॉइंट स्कोर किया। तो पुनेरी पलटन की टीम ये Starting 7 के साथ उतर सकती है। गुजरात जायंट्स की बात की जाए तो ये यहाँ पे गुजरात जायंट्स की Starting 7 रहेगी, जहां पे हमें राकेश, प्रतीक दहिया, सोनू जागलान, दीपक सिंह, बालाजी डी, सोमवीर एंड फजल अत्राचली देखने को मिल जाएंगे। गुजरात की टीम की तरफ से पिछले मुकाबले में दीपक ने काफी ज्यादा मतलब कि इंप्रेस किया, 9 टैकल पॉइंट स्कोर किया, जो काफी अच्छी बात है। एंड रेडिंग में राकेश सुंगरोया ने सुपर 10 स्कोर किया। बाकी के जो फजल अत्राचली हो गए उन्होंने 3 टैकल पॉइंट स्कोर किया, बालाजी डी ने भी 1 टैकल पॉइंट स्कोर किया एंड ये Starting 7 गुजरात जायंट्स की हो सकती है इस मुकाबले में। अब वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, जिन्होंने भी अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया, फटाफट Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। वहां पे आपको पीकेएल के हर एक अपडेट सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे। जो मैचेस के कवरेज होते हैं वो भी हम सबसे पहले कर रहे हैं, तो आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। अभी तक नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप @sportsuniv7 search करके ज्वाइन कर सकते हो। अब फटाफट दोनों टीम्स के Points Table के रैंक पे नजर डाल लेते हैं। पुनेरी पलटन की बात की जाए तो पुनेरी पलटन की टीम अभी Points Table पे रैंक नंबर 1 पे है। 10 मैचेस खेले जिसमें से 9 मैच जीती है, 1 मैच हारी है, 46 पॉइंट्स हो चुका है। पुनेरी पलटन की टीम अच्छे पोजीशन पे तीन मुकाबला और जीतेगी तो प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर जाएगी एंड इनके अभी भी बारह मुकाबले बचे हुए हैं। तो ये मुकाबला हार भी जाती है तो पुनेरी पलटन को कोई दिक्कत नहीं होगा, जीत जाएगी तो प्लेऑफ के लिए और करीब आ जाएगी एंड टॉप टू का जो दावेदारी है वो यहाँ पे और भी ज्यादा इनका मजबूत हो जाएगा। वहीं पे गुजरात जायंट्स की बात की जाए तो गुजरात जायंट्स की टीम अभी Points Table पे रैंक नंबर थ्री पे मुकाबला जीतेगी तो रैंक नंबर टू पे आ जाएगी। इनको चार मुकाबले और जीतने एंड अगर मुकाबला जीत जाएगी तो तीन मुकाबले और जीतने हो गए एंड अभी भी इनके ग्यारह मुकाबले बचे हुए हैं एंड ग्यारह में से चार मुकाबले मुझे लगता है कि जीत ही जाएगी एंड अगर ये मुकाबला हार भी जाती है तो गुजरात को कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। अब उन प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिन पे सबकी नजरें रहने वाली है। पुनेरी पलटन की बात की जाए तो पुनेरी पलटन की टीम की तरफ से player to watch out for हो गए असलम इनामदार। असलम इनामदार ने दस मैचेस खेले, इन दस मैचेस में इनके पास सिक्सटी एट पॉइंट्स हो चुका है जिसमें सोलह टैकल पॉइंट्स भी शामिल है। ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं एंड इस मुकाबले में कप्तानी पारी हमें देखने को मिल सकता है। गुजरात जायंट्स की बात की जाए तो गुजरात जायंट्स के कप्तान फजल अत्राचली पे भी सबकी नजरें रहने वाली है। अपनी फॉर्मर टीम पुनेरी पलटन के अगेंस्ट भिड़ेंगे। इन्होंने अब तक पीकेएल टेन में ग्यारह मैचेस में थर्टी वन टैकल पॉइंट स्कोर कर लिया है। ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं एंड इस मुकाबले में मुझे लगता है कि अच्छा खेल सकते हैं। अब मुझे क्या लगता है कि कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, मैं यहाँ पे गुजरात जायंट्स के साथ जाना चाहूंगा। गुजरात जायंट्स की टीम रेटिंग में अच्छा खेल रही है, जहां पे राकेश सुंगरोया अच्छा खेले, प्रतीक दहिया थोड़े ठंडे हो चुके हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इस मुकाबले में अच्छा खेलेंगे। कवर डिफेंस यहाँ पे गुजरात जायंट्स का ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, जहां पे दीपक सिंह ने जिस हिसाब का परफॉर्मेंस दिखाया ये यहाँ पे गुजरात जायंट्स के लिए प्लस पॉइंट है। दोनों टीम्स के कॉर्नर डिफेंडर्स बराबर है एंड मुझे लगता है कि जिस टीम का रेटिंग एंड कवर डिफेंस ज्यादा अच्छा खेलेगा वो यहाँ पे मुकाबला जीत जाएंगे एंड अभी फिलहाल गुजरात की टीम आगे चल रही है। अब आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? अगर आपको लगता है कि पुनेरी पलटन की टीम मुकाबला जीतेगी तो आप ऑरेंज हार्ट कमेंट कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि गुजरात जायंट्स की टीम मुकाबला जीतेगी तो आप रेड हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए आपने pro kabaddi का Points Table नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पर क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे Top 10 Raiders के बारे में हमने बात किया है। मुंबई लेग कंप्लीट होने के बाद वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.